हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं Bsc 2nd year वालों के लिए Zoology का फर्स्ट पेपर है और 2021 के Improvement Exam और बैक पेपर एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन देने वाले हैं और जिसके छात्र के Mcq क्वेश्चन आ रहे हैं, बहुविकल्पी क्वेश्चन आ रहे हैं, जैसे कि कानपुर यूनिवर्सिटी है और आगरा यूनिवर्सिटी हो गई, जिसमें Mcq क्वेश्चन आ रहे हैं, वो अपने पीडीएफ को डाउनलोड कर ले। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अब वहां से जाके आप बहुत अच्छे नंबर आ सकते हैं, मतलब वहां से बाहर कुछ देखने को नहीं मिलेगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हमने आपको दिए हैं। और जो भी छात्र सेमेस्टर वाइज फर्स्ट ईयर में है तो सेमेस्टर वाइज उनका हो गया तो उनके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड कर देंगे हाल ही में, और हाई स्कूल इंटर वालों के लिए भी अपलोड करेंगे, ठीक है। तो जो भी भाई बहन है अपना, उनको सबको शेयर कर दो इस वीडियो को कि वो बता दें कि जो भी Paper Hacker यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वहां से आपको काफ़ी कुछ मिलने वाला है, ठीक है। अब यहाँ देखिए बात करने वाले हैं, पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे Zoology के फर्स्ट पेपर में। और MJPRU रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के लिए मैं तीनों पेपर एक साथ बना दूंगा क्योंकि वहां तीनों पेपर हो रहे हैं, तो तीनों पेपर की वीडियो एक साथ बन जाएगी, ठीक है। उसकी चिंता मत करो, जिसका अलग हो रहा है वो भी चेक कर लो, वो टिक कर लो अपने अपने बुक में, ठीक है। देखिए ये हो रहा है एम्फियोक्सिस। एम्फियोक्सिस को हम ब्रेकिस्टोमा भी बोला जाता है। इसके पाचन तंत्र और उत्सर्जन के बारे में और रुधिर बाहर रुधिर संवहन तंत्र के बारे में आप याद करेंगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ आपसे ये पूछ लेता है कि जो हिल अंग होते हैं तो वो क्या होते हैं, ठीक है। तो हिल अंगों के बारे में पूछ लेगा, ऑर्गन के बारे में, या फिर ऑरल हुड पूछ लेगा। इसमें ये इन दोनों में से एक पूछेगा, वो भी शॉर्ट में तो पूछेगा दोस्त, शॉर्ट में पूछेगा। और ये क्या होते हैं, ये हेमिकॉर्डेटा के अंतर्गत एक जंतु एनिमल आता है, जंतु आता है जो हेमिकॉर्डेटा के अंदर। तो हमें हेमिकॉर्डेटा के समान लक्षण जब आप जब आप एम्फियोक्सिस को पढ़ लोगे तो हेमिकॉर्डेटा को बना बना के लिखाओगे। याद रखना, मैं सबसे पहले यही कहता हूं कि आपको कॉपी छोड़ के नहीं आनी है, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे कुछ भी हो जाए, आपको क्या है, कॉपी में थोड़ी भी जगह छोड़ के नहीं आनी है, समझ रहे हो। क्योंकि आपको जब पूरा लिख के आओगे तो आपको अच्छे नंबर से पास होगे, याद रखना। कॉपी पूरी भर के आनी है, याद नहीं भी है क्वेश्चन तो भी बना बना के लिखे आना, लेकिन छोड़ के मत आना कोई क्वेश्चन को, ठीक है। पहले वो करना जो तुम्हें याद है, उसके बाद में वो करना जो याद नहीं है तो भी करना, समझ रहे हो। तो ये बहुत जरूर जरूरी है, कॉपी को छोड़ के नहीं आना है, क्योंकि तुम पता है क्या हो रहा है, किस कंडीशन में कॉपी चेक होती है, तो इसलिए अच्छे तरीके से आपको कॉपी पूरी भर के आनी है। पहले वो करके आना है जो आपको याद हो, ठीक। देखो इसके बाद में आता है हेमिकॉर्डेटा। हेमिकॉर्डेटा की बाहर रचना क्या होती है वो आप देखेंगे, स्वभाव, आहार, नाल के बारे में देख लेंगे। और उसके बाद में आपको हेमिकॉर्डेटा के, आप देखिए हेमिकॉर्डेटा किस संघ के अंतर्गत आता है, तो आप कहोगे यूरोकॉर्डेटा, यूरोकॉर्डेटा के संघ के अंतर्गत आता है, तो उसके लक्षण के बारे में याद कर लेना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
हेमिकार्डेटा का एक लार्वा आता है टैडपोल लार्वा। तो टैडपोल लार्वा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद करेंगे, ठीक है। इसको देखने के बाद अंडे की स्तन, देखिए अंडे देने वाले स्तनधारी का वर्णन करो, तो अंडे देने वाले स्तनधारी कौन कौन से होते हैं उसके बारे में आपको देख लेना है। सरीसृपों के समान लक्षणों के बारे में, सरीसृप तो जानते ही हो आप। एक विषैले सर्प और विषैले, देखिए ये एक होता है विषैले और एक होता है विष, जिसमें विष नहीं होता, ठीक है। तो दोनों में अंतर पूछ लेता है। देखो यहाँ देखो दे रखा है कि विषैले और विष विषहीन सर्पों में अंतर क्या होता है, ये आपसे पूछ लेता है। ये फिर एक विषैले सर्प के विष उपकरण जो द, जो दंश जो होते हैं, दांत होते हैं, उनके तंत्र के बारे में पूरा, मतलब दांत कैसे कैसे होते हैं उनकी पूरी प्रोसेस के बारे में आपको यहाँ वर्णन करना है, ठीक है। इस बात को याद रखना। उसके बाद में आपसे पूछा जाता है, ये हो जाएगा आपका, <clears throat> ठीक है, इतना हो गया, इतना आप टिक लगाइए। उसके बाद में आता है टोनेरिया लार्वा, मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा, इसको आप टिक लगाइए, ठीक है। और ये है देखो निकोटाइन होना चाहिए था इसको, निकोटाइनी क्या है, देखो निकोटाइनी क्या है, इसके प्रकार उनके वर्ण के बारे में बताना है। देखो निकोटाइनी क्या होता है, इसके वर्ण के बारे में क्या है ये ये बताना है, और उसके प्रकार कितने होते हैं ये आपको याद कर लेना है। उसके बाद में स्तनधारी के दंत संरचना के बारे में आप जानते ही हैं, मनुष्य के दंत विन्यास के बारे में सूत्र का पूरा निगमन कर देना है, जिस प्रकार से दांत होते हैं, कृंतक, अचर्वणक, षण्वर्णक, ये वाले शब्द, ठीक है, उनको सबके बारे में याद कर लेना है। और हेमिकार्डेटा मैं ऊपर बता चुका हूँ, हेमिकार्डेटा के समान लक्षण आपको देख लेना है, हेमिकार्डेटा के समान लक्षण के बारे में। अब देखिए नदी समुद्र स्थल पर पाए जाने वाले कछुए में अंतर, ये ज़्यादा नहीं पूछा जाता है, इसको छोड़ दीजिए। उसके बाद में आ जाता है हमारा हिप्पोकैम्पस क्या होता है, इसको आप याद करिए, ये एक मछली होती है, ठीक है, इसको आप अच्छे तरीके से याद कर लेंगे। और सैकोग्लोसस पर आपको टिप्पणी लिख रही है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है पादप विहीन उभयचर क्या होते हैं, उभयचर के बारे में अच्छे तरीके से देख लेना, ठीक है, उभयचर के बारे में। और एक होता है बैलोग्लॉसिस की आंतरिक संरचना, मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगी, इसको टिक लगा लो, ठीक है। बैलोग्लॉसिस की आंतरिक संरचना क्या होती है वो आप देखेंगे, तथा उसके जब आंतरिक संरचना जब हम देखते हैं तो आंतरिक संरचना के अंतर्गत हम स्वैदिक संरचना को भी देख लेंगे, ठीक है। वही याद रखना, इसको बहुत ज्यादा गिरगिट के बारे में पढ़ लेना, गिरगिट क्या होता है, ठीक है। और देखिए काइमेरा क्या होता है, काइमेरा के बारे में पढ़ लेना। नेक्टोरियस वर्गीकरण ये जरूरत नहीं है, और बस इतना ही है इसमें, और बाकी कुछ खास नहीं है इसमें, ठीक है। प्रोटोथेसिया में अंतर में कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद में आता है तुम्हारा प्रोटोथेरिया मेटाथेरिया में समान लक्षण क्या होते हैं, तो प्रोटोथेरिया और मेटाथेरिया में इनमें दोनों में अंतर पूछ लेता है आपसे कभी कभी, तो थोड़ा सा पढ़ लेंगे तो आप लिख लेंगे। देखिए जब आप पढ़ लोगे ना, एक बार आपका पढ़ा हुआ होगा, कोई भी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ, आप उसको पढ़ लोगे तो उसको बना बना के लिख के आ जाओगे, इस बात को याद रखना, ठीक है। आप किसी चीज को एक बार पढ़ लेते हो ना तो उसके बारे में फिफ्टी परसेंट नहीं लेकिन पच्चीस परसेंट तो जरूर याद होता है, सौ परसेंट में से पच्चीस परसेंट तो जरूर याद रह जाता है।
यदि वो पच्चीस परसेंट आपको याद है तो आप उससे सौ परसेंट बना सकते हो, समझ रहे हो, मतलब कि उसका बना बना के पूरा क्वेश्चन कर सकते हो, लेकिन उसमें मेन चीजें याद कर लिया करो, ठीक है। तो याद रखेंगे, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। और देखिए कभी-कभी आपसे ये पूछ लेगा कि उड़न पेशियों का लक्षण क्या होते हैं, तो उनके कार्य क्या होते हैं, उन जो पेशियां होती हैं उनके बारे में, तो बस इतना आपको पढ़ लेना है और यही सबको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बस इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताना। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और कॉपी को छोड़ के नहीं आना है, चाहे कुछ भी हो जाए। Okay, thank you.